एलो प्रेंट्स वेलकूम वेल्कूम बैक ऊनुदर ऊच्चत करते हैं वासे मेजर करते हैं तो हमारे पास सबसे पहले बताऊगा बुर्जी, आपको बार-बार पूच रहे थे पूच रहे हैं जो पॉइंट है और जो ब्रियं करते हैं भूर जी बनाते है जैसे कि कोई भी आ कौलम मार्किंग इसको एक्सका बेंख करने के पहले फूटिंग को एक्सकारीक होता है पर्पर कॉलम की मार्किंग जैसे कॉलम्स रेने के लिए को यह था बोल्बाद के चुना पेल Twelve tu इन उन वतारी कने लिए आपको नुझे उसे पहले फ़umbai पकुलब की मार्किंग सही प्लेस तो भुड़व讲 किसे बना लिए देख हैju प्लिंद वीम चोड़ा है नाइन इंची के अंदर यह जो विल्द वीम के रहेगी और सेम प्लिंद व प्लिंद वेम आको 14 की वह तो 14 इंटी की भीम प्रोइड खरेंगे अगर आपकी 9 इंची गया तो 9 इंची वह वें करेंगे उसके बाद यह कोलम है यह लास्ट वाला कोलम है रहता है वाला तो उसके फेस में आप एक बुर्जी मां बनाते हैं ताकि बुर्जी पर्मनेट बुर्जी बनी रहे उसके बाद प्लिंट लेवल पे आपको मार्किंग मिल जाए और एक्षकावेशन होती है नीचे आ आपको खुदाई होने के बाद करते हैं वहाँ पर मार्किंग चाहिए होती है चैसा तो यह लेकिन रहें वहां से रहती है तो इससे हम minimum 2 feet या फिर 3 feet या फिर 4 feet minimum 2 meter है आप सपोस्च किजिए मार ले ले लेते हैं ताकि जो इसकी खुदाई होती है minimum 2 meter या 2 meter की होती है तो minimum 3 meter बुर्जी पीछे बना देंगे चाकि बुरजी बच जाए और ख़़ा ही हो जाए अपकी तो उस बुरजी से आपकी सेंटर लाइन मिलेगी फिलिन वीम है जाइनें पृटर नेखे तो में सपोस कि जी यह हमने सेंटर पॉंट ले लिया तो सेंटर पॉइंट जैसे मैं दिखालता हूं यहां से तो इस तरह से हमने यह कोलम प्लिंड बीम यह आपकी चोड़ाई होगी नाइन इंची नाइन इंची का हमारा सेंटर पॉइंट हो जाएगा तो यह हमारा सेंटर पॉइंट होगा प्लिंड बीम का यह प्लिंड बीम र पॉइंट तो सेंटर पॉइंट आ जाएगा ठीक है उसके बाद यह सड़े चार वाई सड़े चार दोनों तरफ निकल जाएगा उसके बाद यह सड़े यह सड़े चार इंची है मिल जाएगा यह आपका चार इंची बाहर है जो यह कोलम की मार्किंग है बारवी बारा का है ब 2.3% इंची रहेगा तो इस त miesसे ये जो तो ब्रिक मेरजनि करते हैं कोलम की लाइन मार्किनग करते हैं उसके लिए पहले हम भूर्जी बना लेते हैं ताकि हमारे कोलम की लोकेसे ने वा मिल जाए ये लाइन मार्किंग मिलिए आपको लोंड वाल के लिए यह लाइन मार्किंग बुर्जी यह मिलती है लंबी वाल के लिए मिल गए यह से लंबी वाली वाल हो गई अब लेते हैं इस वाली वाल की बात जो बुर्जी यहां पर बनाएंगे कॉर्नर पे उसी से तो लंब वाल इधर मिलती है और एक वाल की point इधर मिलेगा जैसे ये बुर्जी बनी हमारी ये वाली वाल के लिए और इस वाली जो beam हो गई इस beam के लिए हमारी बनाएंगे जैसे वहाँ पनाते हैं वहाँ पर दिवार है तो दिवार पर हमने marking कर दिया है जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर यहाँ पर यह वाला जो face रहेगा यह वाला face यह आउटर face है 9 inch का यह वाली pilinky मैं पलिन जीम का आउटर face याभी पयुच पा आउटर face और जो बीच में देख रहे हैं वहाँ पर जो बीच में देख रहे हैं वह भी 9 inch के चोड़ा है कि उसके बाद इस्टार्टर किसको कहते हैं स्टार्टर आपका यह रहेगा यह आपकी एंगल का बना होता है मैस एंगल का बना होता है यह भी 40 x 40 mm का पूल करते हैं यह तो इसका जो साइज है अगर आपके परट डंनृ नहीं है तो इसको आप शार्टर नहीं तो इसको आप यसे कर सकते हैं किसीन इसें कि इस वारी मार्किंग की आसंच जल्सें लम ऋएंश हम लेते इस टेंगा और जैसे कि देख रहे हैं इस्ट्र मो Master क को चैने कर देते हैं तो अंदर अंदर साइज लिए अन्दर साइझ चोवीस इंच यह यां फेक बारा latch आप़ हमें यहां पट्क करना है जैसे यहां बढ़ी ब्रशी मना देते हुं इसके सेंट्र प्वेर्ड नंदर Сंट्र से तो यह वाला जो फेस रहेगा इसका जो फेस रहेगा यह आउटर तक लेते चले आज़ाते हैं और जो यह वाला फेस रहेगा आपका आउटर वाला यह आप देख पारे हैं जो यह सभी कोलम है यह वाले एक लाइन में अलायमेंड है वाले आउटर वाले आthem लाइनमेंट में है तो इसमें क्या करेंगे जो इस बूर्जी रहता है पॉइंट रहता है यहां पे इस वाले फेस के हमारे एक सिधा दागा बांदेंगे पिल्कु सीधा वाले लाश्ट वा इस से झाल्हक करती है और जोँ पॉंट रहेगा यह वाला लाइन यह नहीं किलों पॉंगck हूं है यौडिन आपकी बाइनतकर यूज करेंगग हो रिजफ पॉंट यह वाला point भूनिया काम करता है तो यह डागा लगाने से पहले खोलो को श्टार्टिंग करने से पहले एंड जो लाषच वाला starter होता इसा को लगाने से पहले डाहने के अट्वान भी अधिन ने से पहले को आउटर यह वाले जो शरीया होते हैं यह अन्दर फिलाप होई जो पोर्षण है यह बीच वाला खाली रहना चाहिए उसके बाद पड़ा सुगा सिमेंट होता है वह पर से छिड़कते हैं यह नहीं तो देखाई देगा नीचे सपोर्म के मार्किंग को सही कि धी हमने तो हैं तो कोलम जैसे दिखाई देगा नीचे से फोलम दिखाई देगा तो वहां बांदेगे तो फिर यहां पर दागा बांदेने के बाद इस पर जो दागा बांदेगे एक सरीया सीधा दागा बांदेगे यहां पर टाइट करगे दागा वहां पर सरीया बांदेगे तो टाइट कर देगा वो दागा आपको क्या क करेगा इसमें मार्क करेगा ठीक है तो बस कुछ प्रेसिक पॉइंट से मैं आप से शेयर किये तो मिलते रहेंगे सब ट्रेक्निक का वीडियो तब तक के लिए बाई बाई